Hello my dear friends, welcome to Well Academy. My name is Lamia Naseem और आज के इस Video लेक्चर में हम लोग थोड़ा सा मिक्सअप चीज़ें पढ़ेंगे। मतलब मैं आपको क्वेश्चंस भी कराऊंगी, आपको इसी क्वेश्चंस के साथ हाइड्रोस्टैटिक पैराडॉक्स को भी समझाने की कोशिश करूंगी और साथ ही साथ हम लोग देखेंगे कि अगर बॉडी कंप्लीटली सबमर्ज्ड है तब फोर्सेस क्या होंगे हाइड्रोस्टैटिक, एंड पार्शली सबमर्ज्ड है तब फोर्सेस क्या होंगे हाइड्रोस्टैटिक। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग Video होने वाली है, Video के एंड तक मेरे साथ बने रहिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको डेली नोटिफिकेशंस मिलती रहें और मेरी वीडियोस आपके लिए आती रहें रेगुलरली। चलिए देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं। बोल रहा है a tank is 3 metre wide into the plane of paper, calculate the horizontal and vertical components of the hydrostatic force on quarter plane AB. Diagram आपको नहीं दिख रहा होगा बिकॉज मैंने आपको डायग्राम नहीं गिवन है, मतलब मैंने आपको नहीं दिखाया है, डायग्राम तो गिवन है, मैं वो बना देती हूँ। इस तरीके से आपके पास एक डायग्राम है, ये एक क्वार्टर सर्किल है, मतलब क्वार्टर सर्किल का मतलब क्या है, ये एक फुल सर्किल हो गया, आपने इसको फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दिया तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको क्वार्टर सर्किल ये गिवन है। ओके, इसके ऊपर इस तरीके से ये फिक्स है और यहाँ पर वाटर फिल है, ये गिवन है हमें डायग्राम, मैंने अपनी तरफ से नहीं बनाया है। ये ए बोल रहा है, ये बी बोल रहा है, हमें इस पे लगने वाले Hydrostatic Force के कंपोनेंट्स निकालने हैं। इसकी कुछ डायमेंशंस भी दी हैं, आप डायमेंशंस भी देख लीजिएगा। जैसे कि ये क्वार्टर सर्किल है तो इसका सेंटर कहीं यहाँ पर होगा। ओके, तो यहाँ से ये 5 मीटर की इसकी रेडियस गिवन है, और क्या गिवन है वो भी दिखा देते हैं। ये भी 5 मीटर हो जाएगा, ये 4 मीटर गिवन है। ओके, और विड्थ की बात कर रहा है, विड्थ इसकी 3 मीटर है, टैंक इज 3 मीटर वाइड, तो मैंने आपको विड्थ बता दी है, बाकी जो डायग्राम में गिवन था वो ये है। हमें क्या निकालना है, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल कंपोनेंट निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? सबसे पहले आप देखो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का फॉर्मूला क्या पढ़ा था आपने, horizontal component of the hydrostatic force is equal to rho g x into A of V T. अब देखिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होने वाला है बिकॉज यहीं से आप सीखोगे कि वर्टिकल प्रोजेक्शन का एरिया कैसे कंसिडर करते हैं। ओके, तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर एक इस तरीके से हिंज, फिक्स सपोर्ट है, फिक्स सपोर्ट से ही ये क्वार्टर सर्किल इस तरीके से यहाँ पर लगाया गया है। अब हमें क्या करना है, इस क्वार्टर सर्किल का एरिया लेना है। तो जब आप इस तरीके से इसका प्रोजेक्शन बनाओगे तो आपको क्या मिलने वाला है, इस तरीके से एक लाइन मिलेगी। ओके, इसका प्रोजेक्शन ये हो जाएगा 5 मीटर, और इसके पीछे भी ये टैंक है ना, तो ये is just like a quarter circle shape में एक सिलेंडर होगा, तो इसके पीछे कुछ लेंथ भी होगी जो कि हमें विजिबल नहीं होगी, ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ पर मैंने ये कंसिडर कर लिया। ओके, और उसकी विड्थ कितनी बोल रहा था, 3 बोल रहा था, तो ये जो पीछे का पार्ट है ये 3 मीटर हो जाएगा। ये कितना होगा, अगर ये रेडियस 5 मीटर है तो ये भी हमारा हो जाएगा 5 मीटर। तो यहाँ से आप देख सकते हो मैं एरिया निकाल सकती हूँ वर्टिकल प्रोजेक्शन का, कितना हो जाएगा, जस्ट लाइक अ रेक्टेंगल, तो 5 इंटू 3 यानी 15। अब यूनिट किस में दी है, मीटर में दी है, तो ये हो जाएगा मीटर स्क्वायर।
ओके, अब हमें क्या करना है, अब हमें एक्स बार की वैल्यू निकालनी है। Rho g x bar into A formula होता है ना, तो एक्स बार क्या होगा, एक्स बार हमारा सी जी होगा इसी वर्टिकल प्रोजेक्शन का। तो देखिए आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये जो पीछे का पार्ट दिख रहा है ये ऐसा नहीं है कि ऊपर जा रहा है, ये जस्ट लाइक अ दिस पीछे होगा। ओके, तो जो हमारा फ्री सरफेस है, फ्री सरफेस से फोर मीटर नीचे ये प्रोजेक्शन बना होगा। तो फ्री सरफेस से हम लोग एक्स बार देखते हैं ना, जो मैंने एक्स बार कंसिडर करा था वो फ्री सरफेस से कंसिडर करा था, और ये फ्री सरफेस से फोर मीटर डेप्थ पर पूरा अरेंजमेंट दिया हुआ है, तो आपको फोर मीटर तो कंसिडर करना ही है। साथ ही साथ अब अगर किसी रेक्टेंगल का आपसे मैं एक्स बार पूछूँ तो आप बोलोगे रेक्टेंगल के लिए जो एक्स बार होता है वो उसके सेंटर पर होता है। ओके, अगर टोटल डेप्थ डी है तो डी बाई टू पे होगा, तो यहाँ पर टोटल डेप्थ कितनी दी है, फाइव दी है, तो इसका जो सी जी होगा, इसका जो एक्स बार होगा वो यहाँ पर होगा। ओके, तो ये जो अगर ये डिस्टेंस मैं टॉप से या बॉटम से पूछूं आपसे तो ये हाफ हाफ डिवाइड करेगी फाइव को, तो टू पॉइंट फाइव ये होगा एंड टू पॉइंट फाइव ये होगा। तो फ्री सरफेस से फोर तो आपको डेप्थ पे नीचे आना ही है, यहाँ पर पहुंच गए, उसके बाद आपको सीजे तक पहुंचना है तो टू पॉइंट फाइव आपको और ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो टोटल हो जाएगा ये हो जाएगा four plus two point five, it mean six point five metre. अब क्या हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट निकालने में कोई भी प्रॉब्लम होगी आपको? बिल्कुल भी नहीं होगी। आपको पता है यहाँ पे जो फ्लूइड है वो वाटर है, तो थाउजेंड रख दिया रो की वैल्यू। अब 9.81 जी फिक्स्ड है आपका, एक्स बार आपने कितना निकाला 6.5, उसके बाद वर्टिकल प्रोजेक्शन का एरिया आपको 15 मिल गया। तो बहुत आसान हो जाते हैं क्वेश्चन, अगर आपको वर्टिकल प्रोजेक्शन मिल जाए तो आप इसे सॉल्व कर लीजिएगा, आपको फाइनल आंसर मिल जाएगा। ओके, अभी मैं अब या बाद में आपको इसको सॉल्व करके दिखा दूंगी। अभी हम लोग चलते हैं हॉरिजॉन्टल। तो हम लोगों ने फाइंड कर लिया, वर्टिकल फोर्स निकालते हैं। वर्टिकल फोर्स क्या होता है, rho g into integration A to B D V. Okay, volume of the fluid contained by curve surface up to free surface, यही होता है हमारा। अब अगर आप यहाँ पर देखोगे आपको वॉल्यूम कंसिडर करना है, ये नया क्वेश्चन है, फर्स्ट टाइम आप कर रहे हो, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। अगर आपको फ्री सरफेस तक वॉल्यूम को कंसिडर करना है तो आपको दिख रहा होगा कि आपको यहाँ से ऊपर जाना है फ्री सरफेस तक, यहाँ से ऊपर जाना है फ्री सरफेस तक, फिर ये जो कर्व सरफेस फ्री सरफेस तक वॉल्यूम कंसिडर करेगा, आपको ये वाला वॉल्यूम कंसिडर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखोगे, यहाँ पर तो आपको क्वार्टर सर्किल दिख रहा है और यहाँ पर रेक्टेंगल दिख रहा है। तो आपको क्या करना है, अब ये रेक्टेंगल भी उतना ही पीछे एक्सट्रूड होगा जितना ये क्वार्टर सर्किल की ये जो हमारा टैंक है इसकी जितनी विड्थ थी, यानी ये भी थ्री एक्सट्रूड होगा पीछे और ये भी थ्री एक्सट्रूड होगा। एक्सट्रूड का मतलब समझते हैं ना, आपने सर्किल बना के इसे एक्सट्रूड कराया तो ये सिलेंडर बन गया। उसी तरीके से ये क्वार्टर सर्किल को पीछे एक्सट्रूड करा गया तभी ये टैंक के शेप में आया होगा, वरना ये सर्किल में कैसे फ्लूइड रखेंगे, आपको तो कुछ वॉल्यूम चाहिए होगा ना। तो पीछे जो, जो आपको नहीं दिख रहा है, जो बोर्ड के पीछे वॉल्यूम है वो कितना लेंथ का है, थ्री मीटर डेप्थ, वो उसने बोल दिया है। ओके, तो यहाँ पर आप क्या करोगे, टोटल वॉल्यूम कंसिडर करोगे, तो ये आप फर्स्ट पार्ट मान लो and this is our second part. आपको दोनों के वॉल्यूम ऐड करने हैं तब आपको टोटल वॉल्यूम मिलेगा contained by this particular curve up to free surface. Okay, तो यहां पर अगर आप एफ वी निकालोगे तो रो जी की तो हमें कोई टेंशन नहीं है, thousand into nine point eight हमें पता है। अब मैं रखने जा रही हूँ वॉल्यूम। अगर मैं आपसे इसके वॉल्यूम की बात करूं तो पूरे सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, यही होता है pi R square H. But ये क्या है, सिलेंडर का वन फोर्थ पार्ट है, तो हम क्या करेंगे, वॉल्यूम का वन फोर्थ कर दें तो हमें इसका वॉल्यूम मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिखने जा रही हूँ पाई आर स्क्वायर की जगह फाइव स्क्वायर, एच की जगह three divided by four. Okay, total volume divided by four, तो आपको क्वार्टर वॉल्यूम मिल जाएगा। प्लस अब ये रेक्टेंगल पे आ जाइए, रेक्टेंगल का देखिए आपको ये पता है फोर है, ये पता है फाइव है, और पीछे जो विड्थ दी हुई है वो पता है थ्री है। तो यहाँ पर आप सिंपल रख सकते हो four into five into three, तो आपको ये टोटल वॉल्यूम मिल जाएगा। अगर ये क्यूब होता, सारी डायमेंशन सेम होती, तो वॉल्यूम क्या होता है, ए क्यूब। ओके, यानी तीन साइड्स का मल्टीप्लीकेशन हम लोग करते हैं। यहाँ पर तीन साइड्स हैं और तीनों की डायमेंशन अलग है, फोर है, फाइव है, थ्री है, तो मैंने तीनों का मल्टीप्लाई करा के वॉल्यूम निकाल दिया। ओके, तो यहाँ पर अगर आप एफ वी निकालोगे तो रो कितना है, वन थाउजेंड है, जी कितना है, नाइन पॉइंट एट वन है, और यहाँ पर आप इसे सॉल्व कर सकते हो pi five square into three by four plus four into five into three. अब क्या कोई प्रॉब्लम होगी यहाँ पे? बिल्कुल भी नहीं होगी, सारी की सारी वैल्यूज आपको पता है, सिंपल कैलकुलेट कर लिए। मैं आपको फाइनल आंसर बता देती हूँ, ये करीब नाइन फिफ्टी सिक्स पॉइंट समथिंग आएगा, आप चेक कर लीजिएगा, नाइन फिफ्टी सेवन तक आप इसे कंसिडर कर सकते हो। और इसका जो आंसर आ रहा होगा वो आ रहा होगा eleven sixty six point something. Okay, eleven sixty seven तक आप कंसिडर कर सकते हो। तो सिक्सटी सिक्स पॉइंट समथिंग आ रहा है या सिक्सटी सेवन आ रहा है, तो आंसर हमारा करेक्ट है। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। यहाँ पर मैंने आपको प्रोजेक्टेड एरिया लेना भी सिखाया, देन वॉल्यूम भी निकालना सिखाया कि अप टू फ्री सरफेस तक हम लोग किस तरीके से वॉल्यूम कंसिडर करते हैं। दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, उसको भी, वो भी बड़ा बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, उसे देखिएगा। इसके साथ ही साथ हमारा मैकेनिकल का GATE का कोर्स पूरा लॉन्च हो चुका है। अगर आप इनरोल करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डिटेल मिल जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। और मैं आपको ये बता दूं, जो मैंने अभी आपको क्वेश्चन कराया है, जिसके मैंने आपको आंसर बताया, वो मैंने किलो न्यूटन में बताए हैं। ओके, जब आप फाइनल आंसर निकालोगे तो आपको न्यूटन में मिलेगा, बिकॉज आपने सारी चीज़ें न्यूटन और मीटर में रखी हैं। तो मैंने उसमें थाउजेंड का डिवाइड देके उसको किलो न्यूटन में चेंज करके आंसर बताया। ओके, तो आप भी थाउजेंड का डिवाइड जब दोगे उसमें, तभी आपको किलो न्यूटन में आंसर मिल जाएगा। ये क्वेश्चन देखिएगा, जिसका मैंने ऑलरेडी डायग्राम बना दिया है। आप क्वेश्चन सुनिए, बोल रहा है find the magnitude and direction of water force acting on curved surface of the dam which is shaped according to relation y is equal to x square upon nine as shown in the figure. The height of water contained by dam is ten meter and its width is unity. Okay, आपको width unity दी हुई है और ये जो शेप आ रहा है ना डैम का, ये जो शेप आ रहा है इसकी उसने इक्वेशन दे दी है y is equal to कितनी दे रहा है, y is equal to x square by कितना दे रहा है, x square by nine.
ओके, ये हमारा दे रहा है y is equal to x square by nine. तो यहाँ पर आपको ये दिख रहा होगा, ये जो आपको कर्व दे रहा है ये पैराबोलिक इक्वेशन को फॉलो कर रहा है, ये पैराबोलिक इक्वेशन है ना, तो it's just like a parabola. अब आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है Hydrostatic Force, यानी कंपोनेंट्स निकालने हैं हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल डायरेक्शन में। चलिए शुरू करते हैं अपना सारी चीज़ें प्रोसीजर। ये हमारा हो जाएगा horizontal force rho g A of V T into x bar, ये हो जाएगा। अब यहाँ पर Curve Surface दिया तो डरने की कोई बात नहीं है, आपको हाइट पता है और इसकी विड्थ भी दे रहा है, बोल रहा है, कह रहा है कि यूनिटी ले लीजिए आप। तो यहाँ पर अगर आप इसका प्रोजेक्शन, वर्टिकल प्रोजेक्शन बनाओगे तो इस तरीके से वर्टिकल प्रोजेक्शन आपको मिलने वाला है। ओके, हाइट टेन है तो टेन मिल जाएगा, उसके बाद आपको मिलेगा इस तरीके से, तो ये यूनिटी है, ये यूनिटी मिल गया और ये आपको मिल गया टेन मीटर। तो यहाँ पर आपको क्या एरिया निकालने में कोई भी प्रॉब्लम होगी? बिल्कुल भी नहीं होगी। Ten into one is equal to ten metre square, सारी चीजें डायमेंशन मीटर में दी है तो मीटर स्क्वायर में हमारा एरिया आ गया। अब यहाँ पर अगर मैं सीजी की बात करूं तो एक्स बार की बात करूं तो टॉप सरफेस से अगर आप देखोगे तो यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू क्या होती है, एक्स बार होती है। ये आपका सीजी हो गया तो टोटल टेन है तो एक्स बार कितना हो जाएगा, एक्स बार आपका सिंपल हो जाएगा फाइव मीटर, क्योंकि ये जो डैम है ये ऑलरेडी फ्री सरफेस से लगा हुआ है तो कोई एक्स्ट्रा डेप्थ तो आपके पास है नहीं, तो डायरेक्टली आप एक्स बार ले सकते हो इस पर्टिकुलर प्रोजेक्शन का। तो प्रोजेक्शन हमारा जस्ट लाइक रेक्टेंगल, रेक्टेंगल के लिए जो एक्स बार होता है वो जस्ट उसके डेप्थ जितनी होती है उसके जस्ट हाफ पर लाई करता है। ये हम लोग मैकेनिक्स में और स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में पढ़ते आ रहे हैं। ओके, थोड़ा सा नॉइज प्रॉब्लम हो रही होगी, उसे थोड़ा अवॉइड करिएगा बिकॉज थोड़ा शोर हो रहा है। Hydrostatic Force चलिए निकालते हैं। F H is equal to rho कितना हो जाएगा वन थाउजेंड, जी कितना हो जाएगा नाइन पॉइंट एट वन, और वर्टिकल प्रोजेक्शन की बात करूं तो टेन हो जाएगा और एक्स बार कितना मिला आपको फाइव मिला। अब जरा इसे सॉल्व करिए, यहाँ पर मैं इसको सॉल्व करके आपको दिखाती हूँ। तो ये हो जाएगा one thousand into nine point eight one into ten into five. Okay, अब इसे थाउजेंड से डिवाइड देके फोर नाइन्टी पॉइंट फाइव कर लीजिए तो ये हो जाएगा four ninety point five kilo newton. Okay, newton में निकला, मैंने थाउजेंड से डिवाइड देके किलो न्यूटन में चेंज कर लिया। अब ये हमारा एक आंसर आ गया हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। अभी हमें क्या निकालना है, वर्टिकल कंपोनेंट निकालना है। वर्टिकल कंपोनेंट थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होगा आपके लिए, नई चीज़ आपको सीखने को मिलेगी। वर्टिकल कंपोनेंट होता क्या है, रो जी इंटीग्रेशन। अगर यहाँ पर मैं इसको ओ की जगह ए मान लूँ, इसे बी मान लूँ, ताकि आप ए बी के अकॉर्डिंग ही समझते रहो चीज़ें, तो ए से बी तक का इंटीग्रेशन इंटू डी वी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना फ्लूइड कंटेन हुआ है, क्योंकि ये देखिए यहाँ पर क्या फिल है, वाटर फिल है, तो आपको ये एरिया नहीं कंसिडर करना है जो डैम कंसिडर करे, आपको कौन सा एरिया कंसिडर करना है, आपको ये एरिया कंसिडर करना पड़ेगा। तो ये एरिया कंसिडर करने के लिए हम क्या करेंगे, हम इसे इंटीग्रेट करेंगे स्मॉल स्ट्रिप के लिए, क्योंकि हमें इक्वेशन पता है, हमें इक्वेशन पता है। अगर हम एक इक्वेशन बना लें एक पर्टिकुलर स्ट्रिप के लिए तो हम ए से बी तक उसे इंटीग्रेट कर देंगे और हमें लिमिट भी पता है, यहाँ लिमिट जीरो होगी और जब आप यहाँ पहुँच जाओगे तो आपने कितनी हाइट कवर करी, टेन मीटर।
तो हम क्या करने वाले हैं, किसी सर्टेन डिस्टेंस y पर जाकर, ओके, किसी सर्टेन डिस्टेंस y पर जाके एक स्ट्रिप कंसिडर कर लेते हैं इस तरीके से, और इसकी स्ट्रिप की जो थिकनेस है वो क्या मान लेते हैं, dy। थोड़ा सा आप क्लियरली साफ साफ लिख लीजिएगा। ओके, हमने क्या करा, y distance पे जाके एक स्मॉल स्ट्रिप dy thickness की कंसिडर कर ली। अब अगर मैं इसका, अ, वॉल्यूम लिखूं, dV लिखूं, तो क्या लिखूंगी, F V is equal to rho g into integration A to B. अब ए टू बी की जगह क्या लिख सकते हैं, यहाँ से y के डायरेक्शन में आपने लिमिट ली, y के डायरेक्शन में आपने स्ट्रिप कंसिडर करी है ना, तो y के डायरेक्शन की लिमिट रखेंगे। तो यहाँ पर तो y 0 है और यहाँ जब आप पहुंचोगे तो y आपका कितना हो चुका होगा, 10 हो चुका होगा। तो 0 टू 10 आपकी हो गई लिमिट। अब आप क्या करो, एरिया रखो, तो यहाँ पर सपोज कर लीजिए ये आपने कितना कंसिडर करा, ये x हो गया, x कंसिडर करा, ओके, तो x इंटू डी वाई तो आपको एरिया मिल गया इस स्ट्रिप का। अब अगर आपको वॉल्यूम चाहिए तो आपको जो नहीं दिख रहा है, जो बोर्ड की तरफ एक्सट्रूडेड है, वो है विड्थ। विड्थ आपको क्या बोल रहा था, कह रहा था यूनिटी ले लीजिए। आप क्वेश्चन के लास्ट में ध्यान दीजिए, बोल रहा है the height of water contain by dam is 10 metre and its width is unity. तो यहाँ पर आपको क्या करना, 1 का मल्टीप्लाई करा देना। अब x की वैल्यू आप इस इक्वेशन से निकाल सकते हो, इस इक्वेशन से जरा x की वैल्यू निकालिए तो आपको मिल जाएगा 3 अंडर रूट वाई, यही मिलेगा। पुट कर दीजिए तो एफ वी आपको मिल जाएगा rho into g integration 0 to 10 3 under root y d y. अब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ये 3 बाहर आ गया, ये हो गया 1000, ये हो गया 9.81। अब आप जरा इसका इंटीग्रेशन करो तो one by two plus one upon one by two plus one करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ऐसे लिख लेते हैं y की power one by two plus one upon one by two plus one, तो ये हमारा हो जाएगा 3 into thousand into nine point eight one into two by three into, अब ये लोअर लिमिट 0 है, अपर लिमिट 10 है, तो लोअर लिमिट पुट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अपर लिमिट पुट कर लीजिए, ये थ्री बाई टू हो जाएगा यानी 1.5। ज़रा इसे सॉल्व कर रही है, मैं आपको सॉल्व करके बताती हूँ कितना आ रहा है। आपको क्या करना है, टेन टू द पावर, तो ये आपका आ जाएगा 620.43 किलो न्यूटन। ओके, तो आपका ये फाइनल आंसर आ जाएगा। अब अगर आपसे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में टोटल Hydrostatic Force भी पूछ लेता तो आप क्या करोगे, टोटल निकालने के लिए आपको दोनों की वैल्यू पता चल गई है, तो horizontal square plus vertical square आप निकाल लोगे तो आपको टोटल Hydrostatic Force मिल जाएगा। एक लास्ट क्वेश्चन इस Video का फटाफट करते हैं, उसके बाद इसे क्लोज करते हैं, उसे देखिएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, यहीं से आपको हाइड्रोस्टैटिक पैराडॉक्स अच्छे से समझ आ जाएगा। आपको 3 कंटेनर दिए हुए हैं, ओके, और तीनों में जो फ्लूइड है वो इस तरीके से भरा हुआ है, टॉप सरफेस से सेम आपकी हाइट है, ओके। यहाँ पर जो वेट है इस फ्लूइड का डब्ल्यू वन है, इसका डब्ल्यू टू है, इसका वेट जो है वो डब्ल्यू थ्री है। और उसके बाद जो बॉटम है, ये जो आपको बॉटम दिख रही है, इसका जो एरिया है वो तीनों के लिए सेम है। तो आपसे पूछ रहा है कि बॉटम पर लगने वाला Hydrostatic Force का कंपैरिजन करिए कि किसमें कितना आएगा और तीनों में क्या चेंजेस होंगे। तो आपको ऑप्शन दिया था कि फर्स्ट में सबसे ज़्यादा होगा, फिर सेकंड में। अब देखिए बॉटम पर अगर Hydrostatic Force लग रहा है तो वर्टिकल वाला ही लगेगा ना, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो लगेगा नहीं। तो मैंने ये देखिए वर्टिकल वाला Hydrostatic Force लगाया है। आपको ये, अ, ऑप्शंस थे कि आपका होगा वर्टिकल फोर्स फर्स्ट में एंड वर्टिकल फोर्स थर्ड में, फिर था कि तीनों में सेम आएगा, ओके, तीनों में सेम हो जाएगा, या ऑप्शन था कि इसमें से कोई भी नहीं होगा। ओके, तो कैसे पहचानेंगे? देखिए जैसे ही आप वर्टिकल वाला कंपोनेंट सोचने स्टार्ट करते हो तो आपको लगता है कि वर्टिकल कंपोनेंट क्या है, weight of the fluid contained by curve surface up to free surface. तो जिस कंटेनर में जितना ज़्यादा वेट होगा उसका वर्टिकल वाला जो Hydrostatic Force का कंपोनेंट है वो उतना ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट ने क्या करा था, डायरेक्ट आंसर लगाया था क्योंकि ये गिवन था, उन्होंने देखा सेकंड का वेट ज़्यादा है तो सेकंड में Hydrostatic Force ज़्यादा होगा, उसके बाद फर्स्ट में होगा, उसके बाद थर्ड में होगा। तो यहाँ पर एक ऑप्शन भी रखा था और ये टिक करके लोग चले आए थे, जबकि ये ऑप्शन गलत था, क्योंकि आप थोड़ा सा ध्यान दो, थोड़ा सा समझने की कोशिश करो कि जो हम लोगों ने वर्टिकल कंपोनेंट निकाला था वो था weight of the fluid contained by curve surface up to free surface, और यहाँ पर क्या पूछा है, बॉटम पर Hydrostatic Force पूछा है, तो आपको बॉटम के दो पॉइंट्स आपको पकड़ लेने हैं और कहाँ तक जाना है, फ्री सरफेस तक जाना है। अब बॉटम का एरिया सेम है और फ्री सरफेस से तीनों कंटेनर की डिस्टेंसेस भी सेम है, तो यहाँ पर अगर आप बॉटम पर निकाल रहे हो तो आपको क्या करना है, आपको फ्री सरफेस पे जाना है या फ्री सरफेस पे चलेगा, तो आपको इतना फ्लूइड का जो वेट है वो कंसिडर करना है फर्स्ट वाले केस में। अब सेकंड वाले में आ जाइए, इसका भी एरिया सेम है, तो वॉल्यूम, अब यहाँ पर आप जब फ्री, टॉप फ्री सरफेस पे जाओगे तो इंक्लाइन थोड़ी ना जाओगे, आप तो जाओगे वर्टिकल इस तरीके से। तो यहाँ पर गए तो आपको सिर्फ इतना फ्लूइड का वेट कंसिडर करना है क्योंकि आप बॉटम पे Hydrostatic Force निकाल रहे हो। जब आप यहाँ पर आ जाओगे तो ये यहाँ पर आपको कुछ इमेजिनरी फ्लूइड लेट करना पड़ेगा, यहाँ पर फ्लूइड नहीं है बट तब भी आपको यहाँ का वॉल्यूम कंसिडर करना है क्योंकि हमारा Hydrostatic Force है क्या, contained by curve surface up to free surface, तो हमें अप टू फ्री सरफेस तक जाना ही है, चाहे वहां पर लिक्विड एग्जिस्ट कर रहा हो चाहे नहीं कर रहा हो। अब आप तीनों के जब आप देखोगे तो तीनों का एरिया सेम है और वाटर लेवल जो हमारा टॉप लेवल है वहां से हाइट भी तीनों की ही सेम हो गई, तो तीनों का जो हमारा वॉल्यूम है तीनों का वॉल्यूम सेम हो गया, इसकी वजह से तीनों पे लगने वाला वर्टिकल Hydrostatic Force भी सेम हो गया और यही हमारा कहलाता है हाइड्रोस्टैटिक पैराडॉक्स। यहाँ पर आप एक हेडिंग डाल सकते हो कि हाइड्रोस्टैटिक पैराडॉक्स क्या होता है, हाइड्रोस्टैटिक Paradox. Okay, hydrostatic paradox ये कहता है कि ये पॉसिबल है, मे बी Hydrostatic Force जो है वो इक्वल ना हो weight of the fluid contained by the tank और कंटेन्ड बाय द बॉडी। तो यही Hydrostatic Force है। यहाँ पर आप चाहो तो लिख लेना, मैं आपको बता देती हूँ exactly definition. Hydrostatic Force may not be same as actual the weight of the fluid. एक सिंगल लाइन है, लिख लीजिएगा। ये समझाया मैंने आपको, इसी को ही बोलते हैं हाइड्रोस्टैटिक पैराडॉक्स। और आपने देखा भी कि Hydrostatic Force जरूरी नहीं है जो एक्चुअल वेट हमारी बॉडी का हो, जो एक्चुअल वेट हमारा कंटेनर कंटेन कर रहा है उसके बराबर हो, उससे कम भी हो सकता है एंड उससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ आई होंगी। नहीं समझ आई तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके पूछिए आखिर आपको क्या नहीं समझ आया। इसके साथ ही साथ हमारा मैकेनिकल का GATE का कोर्स पूरा लॉन्च हो चुका है। अगर आप इनरोल करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डिटेल मिल जाएगी। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.